तो क्या सोच रहे थे आप सब लोग, मैं क्या वीडियो नहीं बनाऊंगा? मैं इतना टाइम क्यों लगा रहा हूँ वीडियो पोस्ट करने में? क्योंकि कुछ इंटरेस्टिंग चीज़ आप सबको दिखाना है, इसीलिए ही मैं इतना वेट कर रहा था वीडियो पोस्ट करने में। सो आप सब लोग देख सकते हो ये है मेरा New Tank. मैं मतलब क्या बोलूँ, मैं इतना खुश हूँ और मेरा New Tank आप सब लोग देख सकते हो घर पे है, मेरा घर पे। हाँ, मेरा बेडरूम जहाँ पर है वहाँ पर ही मेरा ये जो टैंक है मैं रख रहा हूँ। हाँ, सो मैं इस टैंक का हर एक अपडेट दूंगा। और आज का वीडियो इतना धमाकेदार क्यों हो, हो रहा है ये तो मैं आप सब लोगों को दिखाऊंगा, ठीक है। मैं जो है आ, इस ये जो टैंक है, ये टैंक को इतना दिन से मैं साइकिलिंग कर रहा था, ठीक है। साइकिलिंग करना हो गई है। अभी क्या करेंगे, मेडिसिन दे देंगे और देकर आ, इसमें इसमें फ़िश डालेंगे, ठीक है। आप सबको हर एक चीज़ दिखाऊंगा। हाँ, आप सब लोग सिर्फ क्या करना, इस पूरा वीडियो देखते रहना। सो आप सब लोग देख सकते हो ये है मिथिलीन ब्लू जो मैं दे दिया मेरा टैंक पे, ठीक है। और ये है एंटी क्लोरीन। हाँ, एंटी क्लोरीन आपको देना ही है, ठीक है। आप अगर टैप वाटर यूज़ करते हो एंटी एंटी क्लोरीन ज़रूर दो, ठीक है। सो मैं एंटी क्लोरीन दे दे दिया है, ठीक है। सो मेडिसिन देने के बाद मैं फ़िश मैं फ़िश मेरा टैंक पे दूंगा। मैं आप सब लोगों को दिखाऊंगा, आप सब लोग सिर्फ देखते रहो, ठीक है। और एक बात, आप सब लोग प्लीज़ इस चैनल को और थोड़ा सा सपोर्ट करो। इस चैनल का सिक्स हंड्रेड सब्सक्राइबर जो है बहुत ही जल्दी कंप्लीट हो जाएगा। आप सब लोग प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखो। मतलब क्या बोलूँ, एक एक करके सिर्फ धमाकेदार जो है वीडियो अपलोड होगा। मैं GoldFish ब्रीडिंग भी आप सब लोगों को दिखाऊंगा, सिर्फ आप सब लोग इस चैनल को सपोर्ट करते रहो, ठीक है। सो चलो मैं फ़िश को टैंक पे दे देता हूँ। सो आप सब लोग देख सकते हो ये है मेरा रेड कैप। हाँ, ओरेंडा रेडcap जिसको बोलते हैं वो ओरेंडा रेडcap है। और इसका प्राइस कितना पड़ा है मैं हर एक चीज़ बोलूँगा इस वीडियो पे, ठीक है। आप सब लोग वीडियो देखते रहो। सो मैं इसको क्या करूँगा, अभी जो है मेरा टैंक पे ये सब फ़िश को मैं दे दूँगा, देकर आ, सो आप सब लोगों को दिखाता हूँ, ठीक है। आप सब लोग सिर्फ देखते रहो। सो चलो मैं क्या करता हूँ, इसको टैंक पे दे देता हूँ। सो आप सब लोग देखते रहो मेरा ये वीडियो। हाँ, देख सकते हो कितना एक्टिव है मेरा फ़िश। हाँ, और ये वाटर थोड़ा सा ब्लू लग रही है क्योंकि मैं जो मिथिलीन ब्लू जो मेडिसिन होता है वो मैं दे दिया है इसीलिए, ठीक है। सो ये बहुत जल्दी ये ब्लू जो आ, कलर है ये चला जाएगा, एकदम क्रिस्टल क्लियर वाटर हो जाएगा, ठीक है। आप फिल्टर ऑन करके रखना तो बहुत जल्दी क्रिस्टल क्लियर वाटर हो जाएगा, ठीक है। सो अभी क्या करेंगे, फ़िश को यहाँ पर रखेंगे, थोड़ी थोड़ी देर यहाँ पर रखेंगे। हाँ, दस से पंद्रह मिनट यहाँ पर रखेंगे क्योंकि टेम्परेचर जो है एडजस्ट करना पड़ता है। हाँ, ये मेन चीज़ है, इसको पहले करना पड़ता है, ठीक है। सो देवी और सज्जनों, अभी जो है मैं फ़िश को टैंक पे छोड़ूंगा। उसके पहले थोड़ा सा इम्पोर्टेंट और भी ज़्यादा इम्पोर्टेंट काम है। मैं क्या करूँगा, फ़िश को ये जो टब है ये टब में दे दूँगा, ठीक है। फ़िश को देकर उसके बाद धीरे धीरे से मैं टैंक पे दूंगा, ठीक है।
सो, आप सब लोग देखते रहो, मैं पानी को इस टब पे दे देता हूँ, उसके बाद फ़िश को इस टब पे डालकर मैं फ़िश को एक एक करके छोड़ूंगा, ठीक है। सो देविया सजनों, पैकेट जो है खोल लिया हूँ, ठीक है। खोल कर क्या करूँगा मैं, आ, ये जो पैकेट पैकेट का पानी और यहाँ पर जितने भी फ़िश है मैं ये टब पे छोड़ दूंगा, ठीक है। छोड़ने के बाद एक एक करके मैं आ, मेरा Fish Tank पे छोड़ूंगा मेरा जितने भी फ़िश है, ठीक है। सो आप सब लोग भी ऐसे करना, ऐसे करने से क्या होगा, आपका फ़िश जब आप बाहर से लेके आते हो, लेके आने के बाद अचानक से अगर आप छोड़ देते हो टैंक पे, तो आपका फ़िश का जो स्ट्रेस होता है वो बहुत ही ज़्यादा, मतलब क्या बोलूँ, बुरा होता है, वो बहुत ही स्ट्रेस में चला जाता है। हाँ, तब मतलब आपका फ़िश जो है डेड भी हो सकते हैं। सो आप सब लोग अगर ऐसे मैं जैसे दिखा रहा हूँ ऐसे करते हो, आपका फ़िश का मतलब एकदम स्ट्रेस फ्री होकर आपका Fish Tank पे जाएगा, ठीक है। सो और थोड़ा सा पानी दे देता हूँ, उसके बाद फ़िश को मैं एक एक करके टैंक पे छोड़ता हूँ, ठीक है। आप सब लोग देखते रहो। सो देवी यार सजनों, आप सब लोग दिल थाम के बैठिए, ठीक है, दिल थाम के बैठिए, क्योंकि अभी जो है मेरा ओरेंडा जो रेड कैप है उसको मैं मेरा टैंक पे छोड़ूंगा। आप सब लोग देख सकते हो कितना सुंदर क्वालिटी है। सो और जो और जो दो ओरेंडा जो रेड कैप है उसको भी छोड़ूंगा एक एक करके, ठीक है। यहाँ पर दो फिश जो है मेल फ़िश है और एक फीमेल है, ठीक है। मैं ब्रीडिंग पर्पस के लिए ही लेके आया हूँ, ठीक है। अब सब लोग ऐसे मत सोचो मैं इसको मैं पालूंगा पालूंगा लेकिन ब्रीडिंग भी करूँगा, ठीक है, आप सब ले आप सब लोगों के लिए, ठीक है। सो लास्ट जो फ़िश है उसको मैं छोड़ता हूँ। और इसका प्राइस क्या है आप लोग अगर जानना चाहते हो, इसका प्राइस मेरे को एट्टी रुपी, ठीक है, अस्सी अस्सी रुपया करके मेरे को पड़ा है एक फ़िश का। सो तीन फ़िश का दो सौ चालीस रुपया पड़ा है, ठीक है। मैं एक दादा से लेके आया हूँ, दादा का नंबर भी दादा दादा से परमिशन लेके मैं आपको दे दूँगा, प्रोवाइड कर दूँगा, ठीक है। सो व्यूअर्स लोग, आप सब लोग देख सकते हो, फ़िश को नए टैंक पे छोड़ने के बाद फ़िश ऐसे थोड़ा सा स्ट्रेस में रहेगा, ठीक है, मतलब उतना ज़्यादा एक्टिव नहीं रहेगा, लेकिन दो तीन दिन के बाद आपका फ़िश जो है एक्टिव हो जाएगा एकदम, मतलब क्या बोलूँ, हाँ, मतलब इतना खुश हो जाएगा। आप सब लोग मतलब देखोगे तो आपका फ़िश हैप्पी रहेगा। अभी देखना उतना हैप्पी नहीं है, ठीक है, थोड़ा सा मतलब अनजान, आप अगर अनजान कोई जगह में जाते हो तो आपका भी जो होता है फ़िश का भी सेम ही होता है, ठीक है। आप सब लोग देख सकते हो एकदम उतना एक्टिव नहीं है, लेकिन बहुत जल्दी ये एक्टिवनेस दिखाएगा, ठीक है। सो मैं आप सब लोगों को दिखाता हूँ, हाँ जब एक्टिव होता है उसके बाद आज का वीडियो इतना ही। हाँ मैं जब एक्टिव हो रही है उसके बाद कैसे दिखाई दे रही है मैं आप सब लोगों को दिखाता हूँ, लेकिन उसके पहले वीडियो एंड करने के पहले या फिर दिखाने के पहले एक इम्पॉर्टेंट बात आप सब लोग देखो, फ़िश आप सब लोग जब लेके आओगे, लेके आने के बाद आप सब लोग फ़िश को छोड़ दिया टैंक पे, छोड़ने के बाद कुछ देर आपको क्या करना पड़ेगा, आपके घर के जो लाइट है उसको ऑफ करके ऐसे रख देना पड़ेगा। सो आपका फ़िश क्या होगा, आपका फ़िश जो है आपका जो आ, स्टेज में जो बोल रहा था स्टेज में रहते हैं तो वो थोड़ा सा कम हो जाएगा, ठीक है। सो फिर भी आप सब लोग देख सकते हो, हाँ उतना एक्टिव नहीं है, लेकिन दो दिन वेट करो आपका फ़िश जो है एक्टिव हो जाएगा। वो दो दिन के बाद कितना एक्टिव हो रही है मैं आप सब लोगों को दिखाता हूँ, ठीक है। सो वीडियो यहाँ पर एंड करता हूँ, दो दिन के बाद का जो क्लिप्स है मैं आप सब लोगों को दिखा रहा हूँ, ठीक है। सो देवी और सज्जनों आप सब लोग देख सकते हो कितना एक्टिव है, ठीक है। एकदम ब्रीडिंग मतलब क्या बोलो, ब्रीडिंग प्रोसेस जब रहती है उसका पहले वो इतना एक्टिव हो जाती है, ठीक है। तो मेरा फ़िश दो दिन में ही उसका जो ब्रीडिंग प्रोसेस है वो स्टार्ट कर दिया है। बहुत जल्दी ये ब्रीड करेगा, मतलब ब्रीडिंग कर रही है, आप सब लोग देख सकते हो। मैं इसका भी वीडियो बनाऊंगा, लेकिन मैं आप सब लोगों को नहीं बोलूँगा, हाँ वो है और सरप्राइज़ है। आप सब लोगों को बहुत ही जल्दी मेरा रेड कैप ओरेंडा का ब्रीडिंग वीडियो भी मिलेगा इस चैनल पे, ठीक है। सो, आज का वीडियो इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगता है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो और इस वीडियो को लाइक कर दो और इस, इस वीडियो को शेयर कर दो। और सरप्राइज़ के लिए आप सब लोग सिर्फ वेट करो एक या दो दिन, उसके बाद ही मैं सरप्राइज़ वाला वीडियो पोस्ट करूँगा, ठीक है।